प्रणाम सभी को राम राम आज का दिन शहीदों का दिन है आज के दिन एक बहुत बड़ी शहादत हुई थी जब हमारे सी आर पिएफ के जवानों के उपर आज के दिन हमला किया था इन कायर पाकिस्तानी आतंक वादियों ने आज 14 फबररी है 14 फबररी 2019 को आज ही के दिन कायर पाकिस्तानी आतंक वादियों ने एक हमला किया था हमारी सी आर पिएफ की गाड़ी के उपर और उस सी आर पिएफ की गाड़ी के अंदर हमारे 40 सी आर पिएफ के शूरवीर थे जिनके उपर हमला किया गया और उसके अंदर हमारे 40 शूरवीर जो हैं शहीद हो गे थे मैं आपको बता दू इसके अंदर एक आतंक वादी आदिल एहमद डार पुलवामा का ही रहने वाला इस आतंक वादी ने एक गाड़ी बारूद से बरी हुई जाकट टकराई थी हमारी CRPF की कॉनवाई की गाड़ी के साथ और उसमें एक बड़ा ही नुकसान हुआ था हमारे हमारी देश का नुकसान हुआ था हमारे भारत का नुकसान हुआ था और आज के दिन इन दैशतगर्दों ने एक बड़ा आतंकी हमला किया था जैशे महुमद आतंकवादी गुट द्वारा ये आज के दिन इस आज के इसी दिन जो है आतंकवादियों ने हमारी CRPF के उपर हमला किया था आज का दिन जो है शहीदों का दिन है आज के दिन जो है हमारे शहीदों को याद करने का दिन है जिस दिन हम लोग अपने शहीदों को याद करते हैं मैं आपको ये बता दू कि बड़ा ही दुखत समाचार आया था मुझे आज भी याद है आज ही के दिन दुपहर का समय था और जब इस तरह की खबर आई तो हम लोग एक खबर के उपर ही थे तो उसी टाइम हमें ये खबर बतानी पड़ी थी इतना दुख हुआ था जिस समय हमने ये खबर बताई थी और पहले तो पता चला था कि आट से नो हमारे जवान शहीद हुए है फिर वो आंकड़ा बढ़ता गया क्योंकि पूरी की पूरी बस ही इस कायर पाकिस्तानियों ने जो है उड़ा दी थी ये वो ही कायर आतकवादी हैं जिन से आज कश्मीर के नेता बात करने की रोज रोज रोना रोते हैं देखते हैं आज कौन कोज सा कश्मीरी नेता जो है पुलवामा के लिए पुलवामा के शहीदों के लिए आज दो शब्द भी लिखता है आई सुभा ही परधान मंत्री जी ने पुलवामा के शहीदों को शर्धांजली दी और याद किया मैं आपको बता दू कि आज का दिन शहीदों का दिन है इसलिए 14 फेबरी शहीदों की याद में हमें याद करना चाहिए और एक बड़ा ही दुखस समाचार आया था आज के दिन वो था आज हमारे जवानों के उपर हमला CRPF के शूरवीरों के उपर और करने वाले थे ये कायर आतंकवादी पाकिस्तानी जैशे महम्मद गुट लशकर तोहबा ये आदिल डार पुलवामा का रहने वाला इसने ये आतंकी हमला किया था शर्म आनी चाहिए आज भी जो इन आतंकवादीों को सपोर्ट करते हैं देखते रहें जेके मीडिया मेरे साथ बोलें CRPF के 40 जवान जिनोंने पुलवामा में शहादत दी वो सभी अमर रहें राम राम